तो हाय गाइस गुड मॉर्निंग मैं ना आज सुबह सुबह निकला दादर। सबसे पहले दादर से ट्रेन पकड़ के मैं नवी मुंबई पहुंच गया और कमेंट सेक्शन में इस बार जो मैं वीडियो देख के बना रहा हूँ, मतलब कमेंट पढ़ के जो मैं वीडियो लेके आया हूँ आपके लिए, वो ULWE के अंदर। ये सामने आप स्कूल देख सकते हो, ये पूरा एरिया आप देखो पहले, इतना शानदार एरिया है। ये एरिया आपने पहले भी देखा होगा, लेकिन जिसने नहीं देखा है उसके लिए देख लो, बैंक्स, आईसीआईसीआई, एसबीआई, दूसरे दूसरे ब्रांड्स, हर एक शोरूम यहाँ पे आपको मिलेगा। और ये नवी मुंबई का ULWE वाला एरिया है। लोगों ने कमेंट किया कि भाई आपने वन आर के लाया, वन बी एच के लाया, थ्री बी एच के लाया, विथ बैल्कनी वाली फ्लैट लेके आई, लेकिन इस बार ऐसा कोई प्रॉपर्टी लेके आओ नवी मुंबई के अंदर ULWE में, जहां पर one one two two B H K अस्सी अस्सी नब्बे लाख रुपए तक जा रहे हैं, वहां पर ऐसी प्रॉपर्टी लेके आओ जिसका साइज वन बी एच के का कारपेट एरिया इतना बड़ा हो कि बाद में फ्यूचर में जब हमारी फैमिली बड़ी हो तो उसको तोड़ के हम टू बी एच के भी कर सके। यहाँ पे आप देख सकते हो ट्रेंड्स वगैरह का शोरूम है। मतलब आप जब ये एरिया देखोगे तो आपको एनीवे समझ में आ जाएगा कि ये एरिया कितना पॉश एरिया है, कितनी अच्छी डेवलपमेंट है, कितना अच्छा क्राउड यहाँ पे रहता है। यस, ये सामने आप देख सकते हो CIDCO का ये पूरा मेन ऑफिस है, मैं उस तरफ से भी ले जाकर आपको दिखाऊंगा। और इसके जस्ट बगल में बामन डोंगरी रेलवे स्टेशन है, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये सामने आप सबसे पहले देखो, जूम करके दिखाता हूँ, ये देखो भूमिपुत्र भवन। अब इसका नाम भूमिपुत्र क्यों है ये तो मुझे नहीं पता, लेकिन जब शाम के टाइम में यहाँ पे पहुंचा तो ये बामन डोंगरी रेलवे स्टेशन और उसके सामने पूरा बड़ा सा मार्केट लग रहा था। यहाँ पे मैं आपको एक और चीज दिखा देता हूँ, आप देख सकते हो two B H K eighty seven lakh plus taxes, मतलब नब्बे लाख के भी ऊपर जाता है टू बी एच के अपार्टमेंट यहाँ पर। जब मैं वीडियो में ऐसे डायरेक्टली बोलता हूँ कि भाई ULWE में टू बी एच के नब्बे अस्सी लाख रुपए के ऊपर जाता है, तो कोई बिलीव नहीं करता, उनको लगता है मैं झूठ बोल रहा हूँ। सामने आप देख सकते हो पिज्जा हट वगैरह है, लेफ्ट साइड में आप देखोगे कि रेड क्लिफ की स्कूल यहाँ पर है। तो इतना अच्छा एरिया है और यहाँ पर प्राइसिंग इतनी ज्यादा है, लेकिन कोई मेरी बातों पर बिलीव ही नहीं करता। बोलते हैं कि आप इतने आ, ऐसे एरिया में प्रॉपर्टी ला रहे हो जहां पर नब्बे लाख रुपए की प्रॉपर्टी मिल रही है, तो आप तीस पैंतीस लाख का ला ही नहीं सकते, ऐसा हो ही नहीं सकता। लेकिन ये सच है, आप सामने देख रहे हो जियो इंस्टीट्यूट यहाँ पर दोनों साइड में बना हुआ है। जियो ने खुद यहाँ पर इतनी जमीन ली हुई है। यहाँ पे मैं आपको प्रूव करने के लिए दिखा दूं कि मैं ULWE में हूँ। आई लव ULWE, डेल्टा के नीचे ये लगा हुआ है। इसके आगे आप जाओगे तो आप देखोगे राइट साइड में ये जो मंदिर बन रहा है, प्राइम मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर यहाँ पर आकर उद्घाटन किए हैं इसका। ये पूरा बालाजी टेम्पल है, बहुत बड़ी जमीन में मंदिर बन रहा है जो कि अपने प्रोजेक्ट से एक मिनट वॉकिंग डिस्टेंस पे। उसके आगे आओगे तो ये पूरा का पूरा स्कूल बन रहा है। ये स्कूल आपने मेरे वीडियो में पहले भी देखा होगा। ये स्कूल जब से बन रहा है तब से मैं इसको कवर कर रहा हूँ। अब तो प्रॉपर पूरा बोर्ड वोर्ड भी लग चुका है, आप देख सकते हो राम सेठ ठाकुर स्कूल है ये।
उसी के आगे जब हम लोग आते हैं तो ये आप देख सकते हो दस हजार स्क्वायर फीट का एकदम बड़ा सा पब्लिक गार्डन है। छत्रपति शिवाजी महाराज की यहाँ सामने मूर्ति लगी हुई है, छत्रपति शिवाजी महाराज को सल्यूट। अब इसके आगे मैं आपको बाहर लेके चलूंगा तो ये आप देख सकते हो I love Kharkopar. Kharkopar railway station यहाँ से 30 सेकेंड वॉकिंग डिस्टेंस पे है। और ये जो सामने बिल्डिंग्स वगैरह देख रहे हो ना, इसी डेवलपर ने बनाई है, जिनकी प्रॉपर्टी की रिव्यू करने में आज जा रहा हूँ। लिफ्ट वगैरह सब कुछ लगा के मिलता है। यहीं से स्कूल के जस्ट अपोजिट में आपको दिखा देता हूँ, फोर्थ फ्लोर पे एक ऐसा वन बी एच के डेवलपर ने ऑप्शन मुझे दिया है जिसका साइज इतना बड़ा है कि आप उसको आराम से टू बी एच के में भी कन्वर्ट कर सकते हो फ्यूचर में जाकर, जब आपकी फैमिली बढ़ेगी या आपको लगेगा कि अब टू बी एच के कर लेना चाहिए। लेकिन बजट उतना ही रहेगा, 30-35 लाख रुपए का ही बजट आपको दूंगा और प्राइसिंग जो है नेगोशिएबल होने वाला है। मैं आपको लास्ट में एग्जैक्ट ऑल इंक्लूसिव प्राइस भी बता दूंगा। लेकिन मेन बात यह है कि आपके कमेंट से ही इंस्पिरेशन लेकर या आपके कमेंट से ही आइडिया चुराया है मैंने। आपने ही बोला कि भाई ऐसी प्रॉपर्टी लेके आओ जिसका कारपेट एरिया इतना बड़ा हो कि अपन उसको फ्यूचर में जाकर टू बी एच के कर सके, और वो हो लेकिन वन बी एच के। लिफ्ट का एरिया आप देख सकते हो, यहाँ पर भी आपको लिफ्ट मिलने वाला है। नीचे पूरा कमर्शियल बन रहा है, दो महीने के अंदर इसका पोजेशन हो जाएगा, पूरा काम खत्म हो चुका है, अब बस फिनिशिंग का काम चल रहा है। ऊपर आप देख रहे हो यहाँ पर पीओपी वगैरह का भी वर्क चालू हो गया है। सॉरी पीओपी बोल रहा हूँ, वो जो दीवार पे व्हाइट व्हाइट पेंट मारते हैं ना, पेंट नहीं इसको कुछ बोलते हैं, मुझे अभी याद नहीं आ रहा है। अब इसका काम भी चालू हो चुका है। फ्लैट के अंदर भी मैं आपको दिखाऊंगा तो काफी ज्यादा काम हो रहा है यहाँ पे। यहाँ पे मैं कैसे भी नीचे झुक के निकला यहाँ से, क्योंकि काम चल रहा था और मुझे वीडियो तो बनानी थी, वीडियो तो मुझे छोड़ना नहीं था। ये जो फ्लैट देख रहे हो यही वो फ्लैट है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। अगल बगल में आप देखोगे, ये देखो यहाँ पर प्लास्टर वर्क चल रहा है, सारा काम यहाँ पे हो रहा है। अब जो मैंने आपको वन बी एच के दिखाया ना, मैंने आपको क्यों बोला ऐसा कि उसको आप टू बी एच के कर सकते हो, क्योंकि इस बिल्डिंग में थर्ड सेकंड फर्स्ट फ्लोर पे वो टू बी एच के ही है, लेकिन फोर्थ फ्लोर पे डेवलपर ने मेरे बोलने पे एक ऐसा अपार्टमेंट रखा है जहां पर आप देख सकते हो ये इसको वन बी एच के किया है, लिफ्ट के जस्ट बगल में, मतलब लिफ्ट खोलते ही बगल में जो अपार्टमेंट आता है ये वही अपार्टमेंट है। एंटर करते ही पहले इतना जगह आपको एक्स्ट्रा मिलेगा और सामने जाओगे तो ये इतना बड़ा हॉल मिलेगा, प्लस सामने आपका बालकनी स्पेस भी है, वो भी आप, आपको मैं दिखाऊंगा, आप देख सकते हो। एंटर करते ही राइट साइड में आपका किचन स्पेस आ जाता है। यहाँ पर अगर डबल प्लेटफॉर्म होता तो और अच्छा होता, लेकिन आप अगर जैसा बनाना चाहते हो वैसा बना सकते हो, क्योंकि जगह इतनी ज्यादा है। आप अपने अपार्टमेंट से बगल में देखोगे मंदिर है, सिडको की बिल्डिंग्स है, सामने ट्रांस हार्बर लिंक है, उस तरफ आप देखोगे तो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है। मैं आपको टेरेस पे भी लेके जाऊंगा, वहां से भी आपको दिखाऊंगा। यहाँ से जूम करोगे तो ये जो मैं आपको बोल रहा था ना, तीस सेकेंड वॉकिंग डिस्टेंस पे है वो रेलवे स्टेशन खारकोपर, और बामन डोंगरी पांच मिनट के डिस्टेंस पे। तो ULWE के अंदर सेक्टर आठ में, सेक्टर भी बता देता हूँ, सेक्टर आठ में ये आपने वॉशरूम बाथरूम एरिया देखा। अब यहाँ से मैं आपको बालकनी में भी लेके चलता हूँ। बालकनी बहुत बड़े साइज का नहीं है, लेकिन बालकनी है और लंबाई बालकनी की काफी अच्छी खासी है। चौड़ाई भी और अच्छी होती तो और अच्छा होता, बट फिलहाल जो है वो मैं आपको चीजें दिखाना चाहता हूँ एज इट इज. कुछ भी कम कुछ भी ज्यादा नहीं बताना मुझे, जो है बस वही आप देखो। सामने आप बेडरूम का स्पेस देखोगे, जबरदस्त बेडरूम बड़ी है और दोनों साइड में विंडो है, तो मतलब वेंटिलेशन बहुत अच्छी मिल रही है। और यहाँ पर भी आपको बालकनी मिल रही है, मतलब हॉल में भी बालकनी है और बेडरूम में भी है। और बेडरूम भाई one B H K master bedroom के साथ आता है, अटैच्ड वॉशरूम बाथरूम स्पेस आपको मिलेगा, पूरा टाइलिंग करके यहाँ पर दिया हुआ है। इसके भी ऊपर आपको लेके चलूंगा। यहाँ से आप देख सकते हो ये जो काम वगैरह चल रहा है, आपने देखा ही यहाँ पर पूरा पुट्टी वुट्टी की, हाँ पुट्टी बोलते हैं उसको, पुट्टी का काम चालू है यहाँ पर। अब इसके ऊपर टेरेस स्पेस भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से कुछ चीजें मैं आपको दिखाऊंगा और आप बिल्कुल भी यहाँ पे टेरेस पे मत आना, क्योंकि कहीं खिल्ला है, कहीं खड्डा है, लिफ्ट का खड्डा है, आप गिर जाओगे, कुछ लफड़ा हो जाएगा। अब आपको ना आना पड़े इसीलिए मैं आया हूँ, ताकि आप देख भी लो ऊपर क्या है और आपको आना भी ना पड़े, क्योंकि ऊपर आना ऑब्वियसली रिस्की होता है अंडर कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स में। सामने आप देख सकते हो स्कूल है, यहाँ पे सामने आपको दिखाऊंगा ट्रांस हार्बर लिंक है। थोड़ा सा अगर मैं और यहाँ पे जूम करूंगा तो आप देखोगे उस तरफ में इंटरनेशनल एयरपोर्ट बन रहा है, आप देख सकते हो इंटरनेशनल एयरपोर्ट का काम चल रहा है, 15-20 मिनट के डिस्टेंस में सब कुछ है। तो आप लोग ये देखो कि मैं जितने भी आप लोग कमेंट्स करते हो ना, जो भी आप मुझे फीडबैक देते हो, मैं वो सारा कुछ लेता हूँ। आप लोगों ने मुझे ये भी बोला कि देवेश भाई आप वन आर के लेके आओ, वन बी एच के लेके आओ, टू बी एच के लेके आओ, one B H K with balcony लेके आओ, तो मैंने सब कुछ लेके आया। और नवी मुंबई में खास करके आप लोगों ने ULWE में जब मुझे बोला तो ULWE में मुझे थोड़ी परेशानी हुई, क्योंकि यहाँ पर वन बी एच के ही साठ सत्तर लाख रुपए तक जा रहा था। तो इस बार सब कुछ लाने के बाद जब आपने ये बोला कि देवेश भाई अपना ना बजट वन बी एच के का ही है, लेकिन one B H K budget apartment चाहिए, उसके साथ में उसकी जो साइजिंग हो वो ऐसी हो कि उसको हम फ्यूचर में जाके टू बी एच के भी कर सके, जब हमारी फैमिली बड़ी हो या जैसा भी होता है आप जानते हो इंडिया में, उसके हिसाब से आप कुछ लेके आओ। तो ये तो आप लोगों ने गजब का चैलेंज कर दिया। तो इसी बिल्डिंग में जिसमें मैंने आपको पहले भी प्रॉपर्टी दिखाई हुई है, डेवलपर से मैंने बात किया और मैंने उनको बोला कि क्या हम कुछ ऐसा कस्टमाइजेशन कर सकते हैं जहां पर आप देख रहे हो ULWE में, नवी मुंबई में, सीबीएसई स्कूल के सामने, यहाँ पर main trans harbour link, airport, मतलब इतना इंपॉर्टेंट लोकेशन पे ऐसा कोई अपार्टमेंट बनाया जाए जो साइजिंग जिसकी बड़ी हो, बजट उसका कम हो, लेकिन फ्यूचर में उसको हम लोग टू बी एच के भी कर सकते हैं साइज के हिसाब से। तो उन्होंने मुझे एक ऐसा ऑप्शन दिखाया है, ये वन बी एच के अपार्टमेंट ऐसा कस्टमाइज करके बनाया गया है कि इसका हॉल ही मेरे को लगता है बाईस बाईस चौबीस चौबीस फीट की हॉल है। तो इस हिसाब से इसका कारपेट एरिया बहुत बड़ा हो जाता है with balcony, one B H K apartment with balcony, दो दो वॉशरूम बाथरूम आपको मिलेगा, मास्टर बेडरूम के साथ आता है। और इसका साइज इतना बड़ा है कि आप इसको फ्यूचर में जाकर आराम से, जब भी आपको लगे कि भाई परिवार बड़ा हो रहा है, इसको आराम से आप टू बी एच के में कन्वर्ट कर सकते हो। एक्स्ट्रा आप थोड़ा सिविल वर्क करा के आप इसको आराम से टू बी एच के में कन्वर्ट करा सकते हो। इतना बड़ा अपार्टमेंट है। प्राइसिंग सिर्फ 35 लाख रुपए। ऐसे लोकेशन में, ऐसा एरिया में आपको सिर्फ 35 लाख रुपए में, अगर 5-7 लाख रुपए भी आपके पास डाउन पेमेंट करने को है ना, तो भी आपका काम हो जाएगा, बाकी सारा लोन करा देंगे। ग्राम पंचायत PROJECT है, 4 माले की बिल्डिंग है, लिफ्ट के साथ आपको मिलता है। ये बिल्डिंग 2 महीने के अंदर रेडी टू मूव हो जाएगी। तो सारा काम रेडी है, रजिस्ट्रेशन, स्टैम्प ड्यूटी सब कुछ करा के देंगे। तो 35 लाख रुपए प्लस 2-3 लाख रुपए आपका स्टैम्प ड्यूटी रजिस्ट्रेशन नहीं भाई, 35 लाख रुपए में ही इतना बड़ा वन बी एच के विद दो दो बालकनी आपको सब कुछ करा के ऑल इंक्लूसिव 35 लाख रुपए में दिला रहा हूं। तो आपको ना, आपको ये मानना पड़ेगा कि जो जो चीजें आप रिक्वेस्ट करते हो, मैं आपके लिए पूरी कोशिश करता हूँ। बहुत बार मैं नहीं भी लेके आ पाता हूँ, जैसे कि लोगों ने मुझे थाने में दोस्ती में जाके रिव्यू बनाने के लिए बोला है, तो वो अभी तक मैं नहीं कर पाया हूँ। पिछले 2-3 महीने से कोशिश कर रहा हूँ पर नहीं कर पाया हूँ, लेकिन 100% करूंगा। कुछ कुछ रिक्वेस्ट में थोड़ी लेट हो सकती है, लेकिन मैं ना करूं ऐसा नहीं होगा। तो आप मेरी मेहनत को भाई सपोर्ट करो। अगर आपको ये प्रॉपर्टी रिव्यू अच्छी लगती है, आपको ये सब कुछ जमता है, मैंने ए टू जेड सब कुछ आपको बताया, रजिस्ट्रेशन वगैरह सब कुछ होगा, कोई भी ऐसी चीज नहीं है जो मैंने आपसे छुपाई है। तो आप मुझे उस, उस हिसाब से रे-, रेट करो, फीडबैक दो, कमेंट सेक्शन में लिखो, थोड़ा सपोर्ट करो, लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। 60,000 सब्सक्राइबर्स प्लीज कंप्लीट करा दो। अगली वीडियो में मैं आपसे फिर से मुलाकात करूंगा, आपके अगले रिक्वेस्ट पे वीडियो जरूर लेके आऊंगा। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।